Hello everyone and welcome back to the channel. I hope आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है that is education technology. MCQs तो हमने बहुत सारे किए हैं, चाहे वो economics के रिगार्डिंग हो, चाहे वो एजुकेशन रिगार्डिंग हो, चाहे वो सोशोलॉजी के रिगार्डिंग हो या किसी और सब्जेक्ट के रिगार्डिंग हो, ठीक है। ये जो सब्जेक्ट्स है इनके रिगार्डिंग हमने बहुत सारे एमसीक्यूज किए हैं, ठीक है। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो है education technology. आज मैंने बेहतर समझा कि इस टॉपिक को आज हम डिस्क्रिप्टिव मोड में पढ़ेंगे, ओके। तो इस वीडियो में और इस टॉपिक में आज हमने जो पढ़ना है वो है definition of technology, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे definition of technology, यानी टेक्नोलॉजी को किस तरह से डिफाइन किया गया था, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे meaning और definition of education technology के बारे में। उसके बाद हम पढ़ेंगे characteristics of education technology. ये जो तीन टॉपिक्स है इनको आज हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं, ओके। तो वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को subscribe कीजिए और साथ में bell icon भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलेगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में, यानी ये जो वर्ड टेक्नोलॉजी है इसका मतलब क्या है, ठीक है, यानी what technology stands for, okay. देखिए ये जो वर्ड टेक्नोलॉजी है, अगर हम इसकी लिटरली meaning जानेंगे, ये जो टेक्नोलॉजी वर्ड है ये डिराइव हुआ है दो ग्रीक वर्डों से, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो टेक्नोलॉजी वर्ड है ये डिराइव हुआ है दो ग्रीक वर्डों से, एक है टेक्निक, ठीक है, और दूसरा है लॉगिया, ठीक है। तो मैंने कहा कि ये जो वर्ड टेक्नोलॉजी है ये डिराइव हुआ है दो ग्रीक वर्डों से, एक है टेक्निक और दूसरा है लॉगिया। टेक्निक का मतलब होता है आर्ट, ठीक है, आर्ट यानी आर्ट का मतलब होता है कला, ठीक है, आर्ट और स्किल। टेक्निक का मतलब होता है आर्ट और स्किल, ओके। और ये जो दूसरा वर्ड है that is लॉगिया, लॉगिया का मतलब होता है science और study, okay. So I repeat again, मैंने कहा कि ये जो वर्ड टेक्नोलॉजी है ये डिराइव हुआ है दो ग्रीक वर्डों से, एक है टेक्निक और दूसरा है लॉगिया। टेक्निक का मतलब होता है आर्ट और स्किल, ठीक है, और लॉगिया का मतलब होता है science और स्टडी। तो उसके बाद ये जो definition है, ठीक है, ये जो definition है ये डिफाइन करता है टेक्नोलॉजी को कि जो जो टेक्नोलॉजी है it is the science और the study of art and skill.
मैंने ये जो डिफाइन किया था टेक्नोलॉजी को यहाँ पे, ये definition जो है ये डिफाइन करती है टेक्नोलॉजी को कि ये जो टेक्नोलॉजी है इट इज़ द science, ठीक है, ये एक तरह का science है, और we can say it is the study of art and skill, ठीक है। जब भी हम पढ़ेंगे किसके बारे में, आर्ट या फिर स्किल के बारे में, हम कहेंगे we are studying about technology, यानी हम टेक्नोलॉजी को पढ़ते हैं, ठीक है। और कहने का मतलब यह है कि इसके अलावा हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं किसको, टेक्नोलॉजी को, यानी ये जो टेक्नोलॉजी है जब भी हम जानेंगे किसके बारे में, आर्ट और स्किल के बारे में, हम कहेंगे हम जानेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में, हम कहते हैं कि हम पढ़ेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में, ठीक है। तो ये जो definition थी ये एक बेसिक definition थी, हम कहेंगे कि it is a basic definition of क्या, it's a basic definition of technology. ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जिसको ये सब्जेक्ट ना हो, ठीक है। One who doesn't know about the technology, one who doesn't know about the education technology, ठीक है, जिसको ये सब्जेक्ट ना हो, जिसको, आ, जो बंदा इस बैकग्राउंड से बिलोंग ना करता हो, हम इस तरह की ये जो definition है उस बंदे से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ओके। लेकिन उसके बाद एक फिलोसफर आया था, ठीक है, जिसका नाम था हेरिया, ठीक है। हेरिया ने किस तरह से डिफाइन किया था एजुकेशनल टेक्नोलॉजी को, ठीक है। ये जो education technology है उन्होंने किस तरह से डिफाइन किया था टेक्नोलॉजी को, ठीक है। education technology को नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी को, आ, ये जो टेक्नोलॉजी वर्ड है इसको किस तरह से इन्होंने डिफाइन किया था। उन्होंने कहा था कि ये जो टेक्नोलॉजी है, technology is a set of instruments, ठीक है। ये जो टेक्नोलॉजी है ये एक तरह का सेट होता है किसका, इंस्ट्रूमेंट्स का, विच आर यूज्ड, ठीक है, जिसका इस्तेमाल किया जाता है to satisfy the needs of community, जिसका इस्तेमाल किया जाता है to satisfy the needs of community, यानी जो नीड्स होती है कम्युनिटी की उसे सेटिस्फाई, सेटिस्फाई करने के लिए हम किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये किसने कहा था, ये कहा था हेरिया ने। हेरिया ने कहा था कि टेक्नोलॉजी जो है ये एक तरह का सेट होता है इंस्ट्रूमेंट्स का, जिसका हम इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं, जो हमारी कम्युनिटी की जो नीड्स होती है उन नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए हम इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, ओके। तो ये कहा था किसने, हेरिया ने। तो अब हम जानेंगे एजुकेशनल टेक्नोलॉजी क्या है, यानी what does education technology mean, okay. तो अगर हम इसकी definition के बारे में जानेंगे, ये जो meaning है एजुकेशन definition की, ये जो education technology है इसकी जो meaning है और इसकी जो definition है उसके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि education technology is a system, ठीक है। ये जो education technology है ये एक तरह का सिस्टम है, ये एक तरह का निज़ाम है। क्या है, ये एक तरह का सिस्टम है जिसे उर्दू में हम सिस्टम को क्या कहते हैं, निज़ाम, ठीक है। यानी education technology जो है ये एक तरह का निज़ाम है, एक तरह का सिस्टम है in which man, material and methods, ठीक है, जिसमें मैन, मटेरियल और मेथड्स, ठीक है, आर इंटर रिलेटेड, ठीक है, जिसमें ये तीनों, चाहे वो मैन हो, चाहे वो मटेरियल हो या फिर मेथड्स हो, ये जो तीन चीज़ें हैं ये आपस में इंटर रिलेट होते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा कि ये जो education technology है ये एक तरह का निज़ाम है, ये एक तरह का सिस्टम है जिसमें मैन, मटेरियल और मेथड जो होते हैं ये आपस में इंटर रिलेट होते हैं एंड वर्क टुगेदर, और इसके अलावा ये आपस में काम करते हैं, लेकिन किसके लिए, for the fulfilment of special education objectives, ठीक है। ये जो एजुकेशन है, ठीक है, एजुकेशन ऑब्जेक्टिव्स जो है उसको फुलफिल करने के लिए, उसको फुलफिल करने के लिए ये तीनों आपस में इंटर रिलेट होते हैं और ये तीनों आपस में काम करते हैं। और इसके अलावा इट आल्सो वर्क्स, ठीक है, it also works for maximising the educational effects, और इसके अलावा ये आपस में काम करते हैं और जो एजुकेशनल इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है, इनको मैक्सिमाइज करने के लिए ये आपस में इंटर रिलेट होते हैं, ठीक है। आ, इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए, इस चीज़ को मैक्सिमाइज करने के लिए ये आपस में इंटर रिलेट होके आपस में काम करते हैं, ओके। तो ये थी कुछ बेसिक meaning इसकी। तो अगर हम इसकी definition के बारे में बात करेंगे तो definition में क्या कहा गया है कि एजुकेशनल टेक्नोलॉजी जो है it is the branch of study, ठीक है, यानी एक तरह की ब्रांच होती है, ठीक है, हम कह सकते हैं कि it is a branch of science, ठीक है। मैंने पहले कहा कि एजुकेशन जो है, ये जो टेक्नोलॉजी है, technology is the branch of science और we can say it is a branch of art and skill. ये मैंने टेक्नोलॉजी को यहाँ पे डिफाइन किया था, ठीक है। लेकिन अगर हम education technology की बात करेंगे, education technology जो है it is the branch of study, ये एक तरह की ब्रांच होती है स्टडी की, ठीक है, in which the benefits of engineering, जिसमें इंजीनियरिंग की जो बेनिफिट्स होते हैं, या हम कह सकते हैं जो इंजीनियरिंग की टेक्निक होती है, या हम कह सकते हैं कि जो इंफॉर्मेशन science होता है, नेचुरल science होता है, या बिहेवियरल science होता है, ठीक है। यानी ये जो मैंने चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की है, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, टेक्निक हो, इंफॉर्मेशनल science हो, नेचुरल science हो या फिर बिहेवियरल science हो, ये जो चीज़ें हैं इन चीज़ों का जो बेनिफिट होता है education technology, उस चीज़ को इस्तेमाल करके ताकि जो ऑप्शन सी है ऑफ एजुकेशन है उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए, उस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए वो इन चीज़ों के बेनिफिट्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। यानी education technology के ज़रिए ही हम इन चीज़ों के बेनिफिट्स का इस्तेमाल करते हैं और जो एजुकेशन एफिशिएंसी ऑफ एजुकेशन है उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए हम इन चीज़ों के बेनिफिट्स का इस्तेमाल करते हैं, ओके। तो ये जो definition थी ये थी education technology की। अगर हम बात करेंगे इसके बाद कैरेक्टरिस्टिक, यानी जो कैरेक्टर्स है, ठीक है, characteristics of education technology की, ठीक है। तो उससे पहले हमने जानना होना जानना चाहिए कि ये जो मैंने यहाँ पे बात की थी इंजीनियरिंग बेनिफिट्स, ठीक है, मान के चलो कि अगर हम पुराने ज़माने की बात करेंगे उस टाइम हम चाक से लिखते थे, ठीक है, क्या चाक से लिखते थे, लेकिन बहुत सारे बच्चों को उसमें प्रॉब्लम होती थी, ये जो हाथ गंदे होते थे टीचर्स के, बच्चों को कभी कभार मतलब जो जो क्या होता है, ये जो वर्ड्स होते हैं उनको वो विजुअलाइज नहीं होते थे, ठीक है। लेकिन जब टेक्नोलॉजी हुई, जब टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट हुई, तो आजकल फिर जो मार्कर बोर्ड आए थे, ठीक है, वाइट बोर्ड जिनमें मार्कर्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आजकल बहुत सारे इंस्टीट्यूशन में क्या किन का इस्तेमाल किया जाता है, वो जो प्रोजेक्टर्स होते हैं, ठीक है, प्रोजेक्टर्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है, यानी स्मार्ट बोर्ड्स का इस्तेमाल होता है, ठीक है। यानी इनसे क्या होता है, एक तरह का मतलब ये जो बच्चे होते हैं इनमें हम एक तरह का पीपीटी तैयार करके उस चीज़ को ऐसे समझाते थे, ठीक है, यानी हम अच्छी तरीके से डायग्राम बना के वहाँ पे जो पीपीटी के ज़रिए अच्छी तरीके से डायग्राम बना के बच्चों को मतलब फुलफिली यानी फुलफिली हम क्या कर सकते हैं, हम उसको अंडरस्टैंड करवा सकते हैं, ठीक है। यानी अच्छी तरीके से इन चीज़ों में हम जो ड्राइंग्स होती है, जो विजुअल्स होते हैं, जो इमेजेस होते हैं, इन चीज़ों में हम इस चीज़ का इस्तेमाल करके ये जो एफिशिएंसी है यानी एजुकेशन की जो एफिशिएंसी है उसको बढ़ाने के लिए हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम पुराने ज़माने की बात करेंगे, जब हम वो ब्लैक बोर्ड पर लिखते थे, जब हम चॉकस का इस्तेमाल करते थे, वहाँ पर हम इमेजेस का इस्तेमाल नहीं करते थे। देखिए आज जब तक हम इमेज बनाते तब तक क्लास का जो टाइम पीरियड था वो ख़त्म हो जाता था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम प्रोजेक्टर जो होते हैं, प्रोजेक्टर्स के ज़रिए हम पीडीएफ का इस्तेमाल करते हैं, यानी हम पीपीटीज़ का इस्तेमाल करके उनमें इमेजेस इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। यानी अपने पढ़ाने का तरीका जो होता है, ठीक है, यानी जो सीखने का तरीका होता है, अपने टीचर्स की जो इम्प्रूवमेंट होती है उसको और भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यानी हम और कुछ सीख सीखते हैं, ठीक है। हम स्मार्ट बोर्ड्स के ज़रिए, हम प्रोजेक्टर्स के ज़रिए बहुत कुछ सीख बहुत कुछ सीखते हैं और हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है। इस वजह से इन चीज़ों का इस्तेमाल यहाँ पे, इन चीज़ों के जो फ़ायदे हैं, इन चीज़ों के जो बेनिफिट्स है, जो education technology है, इसके ज़रिए हम इन चीज़ों के बेनिफिट्स को इस्तेमाल करके हम अपनी जो एजुकेशन सिस्टम है यानी जो education technology है, उस जो एजुकेशन एफिशिएंसी है उस चीज़ को बढ़ाने के लिए, उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए हम इन चीज़ों के बेनिफिट्स का इस्तेमाल करते हैं, ओके। तो उसके बाद अब हम करेंगे बात किसके, characteristics of education technology के बारे में। तो अगर हम बात करेंगे characteristics of education technology, तो जो यहाँ पे जो यहाँ पे पहला कैरेक्टर है वो है it is based on scientific and technology advancement. तो इसके बारे में मैंने बात की क्योंकि ये जो education technology है it is totally based on scientific and technology advancement, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, मैंने पहले कहा कि ये जो education technology है ये किस पर डिपेंड होता है, ये किस पर बेस्ड होता है, it is totally depend on advance technology. क्योंकि अगर हम जो मतलब नए नए तरीके होते हैं, ठीक है, जो नए नए तरीके मान के चलो कि प्रोजेक्टर्स की अगर हम बात करेंगे, ठीक है, यानी कंप्यूटर्स की अगर हम बात करेंगे, अगर हम इन चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन यानी इन चीज़ों का एस्टेब्लिशमेंट कहाँ पे करेंगे, स्कूल्स में, इंस्टीट्यूशन में, ठीक है, तो वहाँ पे जो एजुकेशन सिस्टम है उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए हमें इन चीज़ों का इस्तेमाल वहाँ पर करना ज़रूरी है, ताकि जो बच्चे हैं, ठीक है, वो एडवांस, उनकी जो लर्निंग प्रोसेस होगी वो एडवांस हो जाए, ठीक है। तो इस वजह से जो इसका पहला कैरेक्टर होता है वो होता है कि it's totally based on scientific and technology advancement. अगर हम दूसरी बात करेंगे तो it is more practical and less theoretical. ये जो education technology होती है it is totally more practical, ठीक है, एंड लेस थ्योरेटिकल। तो इसमें सबसे ज़्यादा किसका, इसमें मतलब जिस मेन चीज़ का जो कंट्रीब्यूशन रहता है वो रहता है किसका, प्रैक्टिकल सिस्टम का। इसमें पढ़ाया जाता है लेकिन इसमें ज़्यादातर फोकस किया जाता है प्रैक्टिकल सिस्टम पे, किस पे, प्रैक्टिकल पे रादर देन थ्योरेटिकल प्रोसेस पे, ठीक है। ये जो प्रैक्टिकल सिस्टम होता है यानी इसमें ज़्यादातर क्या किया जाता है, प्रैक्टिक प्रैक्टिकल किया जाता है rather than theoretical courses, okay. यहाँ पे कम पढ़ाया जाता है लेकिन जो एक्सपेरिमेंट चीज़ होते हैं, जो प्रैक्टिकल चीज़ें होते हैं, यहाँ पे उन चीज़ों पे फोकस किया जाता है, ओके। तो next is that is it brings people, teacher and technical means together in a effective way. मैंने पहले ही कहा कि ये जो पीपल का मतलब होता है स्टूडेंट्स, ठीक है, ये जो स्टूडेंट्स होते हैं, टीचर्स होते हैं या टेक्निकल मीन्स होते हैं, together in a effective way, ये एक अलग तरीके से मतलब उभरते हैं, ठीक है। अगर आप सबको पता होना चाहिए कि जब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, यानी जो प्रोजेक्टर्स होते हैं, कंप्यूटर्स होते हैं, जब हम मतलब एडवांस लेवल जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उस चीज़ों का इस्तेमाल करके हम बच्चों को आगे यानी जो एडवांस टीचिंग है उस चीज़ से वाकिफ़ कराते हैं, ठीक है। So last one is that is it helps in maximising teaching learning process. तो ये हमें मदद करती है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो होती है उस चीज़ को मैक्सिमाइज करने के लिए, उस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए, उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए हमें हेल्प करती है, okay. So that was all about today's topic. Hope you like this video. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप इसका पार्ट टू भी चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।